Hello friends, welcome to B smart study. आज के वीडियो में हम primary xylem and secondary xylem के बीच के डिफरेंसेस के बारे में स्टडी करेंगे। मैं आशा करती हूँ कि आप सबको ये वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो को बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। primary xylem में पहला है primary xylem का फॉर्मेशन सेपिकल मेरिस्टेम से प्रोकैम्बियम तक होता है और इसमें पहला secondary xylem का फॉर्मेशन लेटरल मेरिस्टेम्स की कैम्बियम से होता है। दूसरा है primary xylem में प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम स्पष्ट होता है, इन दोनों के बीच में अंतर स्पष्ट होता है। और इसमें दूसरा है प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम में डिफ्रेंसिएशन नहीं किया जा सकता है। तीसरा है प्रोटोजाइलम की पोजीशंस के अनुसार primary xylem exarch, endarch and mesarch में से कोई भी हो सकता है। और secondary xylem में तीसरा है secondary xylem का अलग अलग प्रकारों में डिफ्रेंसिएशन संभव नहीं होता है। चौथा है xylem ल्यूमेन में टाइलोजेज नहीं पाया जाता है। secondary xylem में चौथा है xylem ल्यूमेन में टाइलोजेज नहीं पाया जाता है। पांचवा है यह सैप वुड एंड हार्ड वुड में डिफ्रेंसिएशन नहीं होता है। इसमें पांचवा है यह hard wood and sap wood में डिफ्रेंसिएशन प्रदर्शित कर सकता है। primary xylem का छठवां एनुअल ग्रोथ रिंग्स नहीं पाए जाते हैं। secondary xylem में है एनुअल ग्रोथ रिंग्स स्पष्ट पाए जाते हैं। primary xylem में xylem फाइबर्स प्रचुरता में नहीं होते हैं। secondary xylem में xylem फाइबर्स प्रचुरता में होते हैं। आठवां है primary xylem में इसकी वाहिकाएं एंड वाहिनिकाएं अपेक्षाकृत संकरे एंड लंबे होते हैं। secondary xylem में इसकी वेसल्स एंड ट्रैकिड्स अपेक्षाकृत छोटे परंतु चौड़े होते हैं। primary xylem में नौवा है जो मोनो primary xylem जो होता है वो मोनोकोट्स एंड डाइकोट्स प्लांट्स दोनों में पाया जाता है और जो secondary xylem होता है वो ओनली डाइकोट्स प्लांट्स में पाया जाता है। यहाँ से हमारा primary xylem and secondary xylem का टॉपिक कंप्लीट होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी न्यू अपडेट वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। Thank you.